इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रू पेस करें, हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बंदरों को, आप बहुत देर से हमारी इंतिदार में खड़ें, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मैं आज बनारस काशी मा की धर्ती इसले आई हूँ, काशी की धर्ती इसले आई हूँ, ताकि मैं गंगा मया से प्रार्थना कर सकूँ, पूजा कर सकूँ कि मुझे और मेरी सारी बेहनों को हिंदुस्तान की हर एक महला को, उत्तरप्रदीश की हर एक महला को सुरक्षित रखें क्योंकि ये सरकार तो सुनने वाली है नहीं जिस सरकार में उनके अपने विधायक सुरक्षित नहीं है और मैं इस चीज़ के माध्यां से सबको पहुंचाना चाहते हूं कि जिस सरकार में जिस प्रदेश में जिस देश में जन्प्रतिनिदी यंग-elected MLA's यंग-female-elected MLA's सु बाकी महलाओं का क्या हशर होगा? हापर वाले अभी अभी आपने केस सुना, ऐसे मतलब आम तरीके से लोग बात करने लगें कि हर दिन कितने ऐसे केसज होते हैं और हम लोग अलमोस एक तरीके से इम्यून होते जा रहे हैं ये बहुत बहुत दुखत बाल है शरम की बात है अभी जैसे मेरी कॉलिग ने भी कहा था ये वो प्रदेश है जहां से प्रधान मंत्री इसी धर्ती से और ग्रह मंत्री चुनके गए हैं तब भी ये हाल है आप लोग हमेशा कहते हैं कि कम उमर के लोग क्यों नहीं आते हैं रा आप के सामने है जहां विधायक सुरक्षित नहीं है जहां विधायक सुरक्षित नहीं है वहां महिलाओं को कहा जाता है कि पॉलिटिकल बैग्राउंड के महिलाओं की परसिंटेज काफी कम है क्या यहीं रीजन है कि सुरक्षित नहीं है महिलाओं सिर्फ इसली यह नहीं आ रही है आगे बहुत सारे इसके वो होते हैं एक तो सबसे बड़ी चीज है फीमेल रेप्रेसें करेंटेशन जब आरक्षन आएगा कॉंड़ेस पर्टी की जब सरकार आएगी 33 परसें आरक्षन आएगा देखिए स्ट्रेंग्टन नंबर है ना जब ज्यादा से ज्यादा हम लोग एक अखटे हाउस कोंचेंगे तो कौन हिला पाएगा हमें इसी रहे हम आरक्षन की मांग करें 33 परसेंट माहिला आरक्षन की मांग कर रहे हैं ताकि हम अगर सरकार नहीं तो कम से कम हम एक दूसरे को सुरक्षित रख सकें एक जुट खड़े हो इससे पहला कॉंग्रेस गोर्रमेंट अ आरक्षन के तो कर दो कर दो कि की मांग